Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपना चैनल Capt.Satabdi Chatterjee में आप सबको और एक बार स्वागत करती हूँ। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंचे। और पास में जो बेल आइकन है उसमें ऑल टाइप जरूर प्रेस करिएगा, तो ही ये फैसिलिटी घर बैठे आपको मिलेगा एंड ये फैसिलिटी टोटली फ्री है। कल से जो नया सीरीज हम लोगों ने शुरू किया है, series in the sense I told you कि I will give you regular videos and which will be full of informations regarding aviation career interviews and how you will win the aviation interviews, something like that. इसमें आप लोगों ने जो कमेंट्स किया है उसमें से एक कमेंट मुझे मिला, वो ये है कि इस, ये जो मैंने किताब के बारे में बार-बार बोलती हूँ कि इंटरव्यू डॉट इन जो मेरे लिखा हुआ किताब आया हुआ है कुछ महीने पहले, उसको वो चीज़ आपको कैसे हेल्प कर सकता है। देखिए, बात यह है कि interview dot in is a complete interview manual. इसमें 12 लेसन्स है। अगर आप इसको अच्छी तरह से पढ़ेंगे तो कोई भी इंटरव्यू आपके लिए विन करना internally and externally in both the way बहुत ही आसान होगा। किताब आप अमेजन, फ्लिपकार्ट कहीं पे भी जाके आपको मिल सकता है। आपको टाइप करना पड़ेगा interview dot in by Capt.Satabdi Chatterjee. ये टाइप करने के बाद ये किताब आपको मिल जाएगा। तो आप इसको पढ़िए एंड अच्छे से अपना इंटरव्यू के लिए खुद तैयार होइए, क्योंकि मैं आपको बार-बार बोलती हूँ कि इंटरव्यू अगर आप विन करेंगे तो सबसे पहले ज़रूरी है आपको तैयार होना, बिकॉज ये एक दिन में नहीं होता। इंटरव्यू बोलिए, इंटरव्यू का कॉल आना बोलिए, वो तो एक दिन में आ जाता है, बट तैयारी आपका एक दिन में नहीं होगा। इसमें कई महीनों, कई वर्षों लग सकता है। It depends on your potential, it depends on your talent. आज मैं जो चीज़ आपको बोलूंगी, ये वीडियो मैं इस तरह से करना चाहती हूँ इस साल 2023, ताकि सीरियली आप अपने आप का पर्सनालिटी बोलिए, नॉलेज बोलिए, इसको डेवलप कर पाए। आज जो मैं सब्जेक्ट आपके लिए सोच के रखी हुई हूँ विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक 10 पॉइंट मैं आपको बताऊंगी जो pre Covid and post Covid में चेंज हुआ है। Aviation interview and aviation career में 10 चीज चेंज हुआ है। वो चीज क्या है? अगर आप अभी आज के डेट में एविएशन इंटरव्यू विन करना चाहते हैं तो ये 10 पॉइंट आपको लेके चलना पड़ेगा। मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहले health and immunity. Yes, Covid के पहले जो सिचुएशन था, आज जो सिचुएशन है, इसमें आपका हेल्थ एंड इम्यूनिटी बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्योंकि सबको हेल्थ का जो इम्पोर्टेंस है पता चल गया है, and at the same time immunity भी कितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए आप अपना जो लाइफस्टाइल है इसको ऐसे करें, ऐसे खान पान रखें, ऐसे आप खुद का जो लाइफस्टाइल ऐसे बनाएं ताकि आपके अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो पाए एंड आपका हेल्थ सही रहे। Second point is, point is which is very very important.
आज के दिन में मोर टफ कंपटीशन हो रहा है। कोविड से पहले जो इंटरव्यू होता था एंड आज के दिन एविएशन में जो इंटरव्यू होता है उसमें जो स्टैंडर्ड है वो हाई हो गया है। आपको इसमें टफ कंपटीशन में आना पड़ेगा, इसका मतलब आपका तैयारी बहुत अच्छा होना चाहिए। Third point is more good grooming. आपका जो ग्रूमिंग के स्टैंडर्ड से भी है, ये भी देखा गया है कि आपका internal and external both the grooming बहुत ही अच्छे तरीके से आपको लेके इंटरव्यू बोर्ड के सामने पेश होना है, इसीलिए आपको इसके ऊपर भी काम करना पड़ेगा। Fourth, more good communication skill. Yes, communication skill आपको और ज़्यादा डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि देखा गया है कि कोविड जो था उससे पहले जो इंटरव्यू होता था उसमें जो कम्युनिकेशन स्किल का लेवल था आज के डेट में वो बढ़ गया है। अब बोल्ड एटीट्यूड, आपके अंदर एक बोल्ड एटीट्यूड आना चाहिए कि आप किसी भी परिस्थिति को अच्छे से हैंडलिंग कर पाएंगे एंड कहीं भी आप मतलब डरेंगे नहीं और नर्वस नहीं होंगे। ये बोल्ड एटीट्यूड अब सभी कंपनी अपने स्टाफ के अंदर देखना चाहते हैं। Fourth, sorry six point point is positive thinking. बोला जाता है कि पॉजिटिव थिंकिंग अगर आपके अंदर है तो आप कोई भी सिचुएशन का हैंडलिंग पॉजिटिव वे में कर पाते हैं एंड देखा जाता है कि खास तौर पर आप उसमें सफल होते हैं। तो इसीलिए आपको पॉजिटिव थिंकर बनना पड़ेगा। नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिव लोगों के साथ मिलना जुलना बंद करना पड़ेगा। आपके अंदर ऑलवेज पॉजिटिव थिंकिंग रखना पड़ेगा, yes I can do it, and तो ही आप वो चीज़ कर पाएंगे एंड वो आपका पर्सनालिटी में झलकाएगा भी। Seven point is flexibility. Flexibility, yes, आपको फ्लेक्सिबल होना है। सिचुएशन के अनुसार आपका रिजिडिटी नहीं चलेगा। सिचुएशन के अनुसार आपको फ्लेक्सिबल होना है। काम में, लोगों के साथ रिलेशन में, बातचीत करने में आपको आ, बहुत सारी चीज़ को दिमाग पर रखकर बहुत ही इंटेलिजेंस वे में आपका काम करना पड़ेगा। इसके लिए flexibility is which is very very important point आज के डेट में। Number eight, more sincerity and dedication. Dedication and more more sincerity तो ऑलवेज ही लगता है, बट आज के डेट में इसको आपको और ज़्यादा तरीक ज़्यादा तौर से ध्यान ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि इसमें क्या होता है कि कोई भी अगर मान लीजिए आपका टैलेंट थोड़ा कम भी है, बट आपके अंदर अगर सिंसियरिटी है और डेडिकेशन है, आप उस काम को कर पाएंगे एंड आपका जो बॉसेस है वो भी आपसे खुश रहेंगे। Number nine is strong will to work. Yes, आपको देखिए एविएशन एक ऐसा फील्ड है, यहाँ पे आपको मेहनत तो करना पड़ेगा। टाइम के हिसाब से टाइम ज़्यादा लगता है, आठ घंटे में ड्यूटी ख़त्म नहीं होता, नौ घंटा, दस घंटा, ग्यारह घंटा, कभी कभी तो ऐसा नौबत भी आता है आपको दो शिफ्ट करना पड़ता है। तो इसीलिए डेफिनेटली इसके लिए आपको ओवर टाइम मिलता है, बट इसके लिए आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है एंड मेंटल कंडीशन है, ये दोनों भी पॉजिटिव वे में रखना होगा कि येस, अगर ये मेरा ऑफिस है, ये मेरा फैमिली भी है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम दिन के आप ऑफिस में ही बिताते हैं, तो इसीलिए ऑफिस का अगर ज़रूरत पड़ेगा तो आपको उसी के हिसाब से काम करना पड़ेगा। And number ten is professionalism. Professionalism के अंदर बहुत सारी चीज़ आता है।
आपका एटीट्यूड, आप कैसे लोगों के साथ बिहेव करते हैं, आप कैसे काम करते हैं, आप काम को कितना इंपॉर्टेंस देते हैं। आप अगर आपका मान लीजिए किसी दिन आपका छुट्टी है, हॉलीडे है, उस दिन भी आपको अगर ऑफ के ऑफ डेट में भी आपको किसी ने बुलाया, क्योंकि हो ही सकता है कि एविएशन में कभी भी किसी, किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकता है, स्टाफ कम आ सकता है, आपका मान लीजिए ज़रूरत है, तो इतना फ्लेक्सिबिलिटी के साथ आप एक प्रोफेशनलिज्म मेंटेन करेंगे। एट द सेम टाइम जब आप ऑफिस में रहेंगे उसी टाइम आपका ग्रूमिंग, आपका पर्सनालिटी, हर चीज़ में एक प्रोफेशनलिज्म झलकना चाहिए। तो ये है टेन पॉइंट, ये आज के डेट में बहुत ही इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है एविएशन करियर एंड इंटरव्यू में। सो, अगर आप एविएशन करियर बनाना चाहते हैं, एक इंटरव्यू फेस करना चाहते हैं, तो ये सारे बात को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर आऊँगी एक नए सब्जेक्ट के साथ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं कल एक नए सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।